जाएंगे तो इसलिए मैंने यह आराम से बताया है और आप आराम से समझ सकें एक-एक स्टेप फॉलो करके प्रोग्राम कर सकें तो दोस्तों मेरा यह आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों के आथा शेयर करें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करने कोपरेट होता है और सेम चीज इंडस्ट्री में भी ऐसे ही है एसकाडा में हमाई में सारी चीज़े चलती है तो फ्रेंड्स मेरा नाम विशाल दिक्षित है और आप देख रहे हैं विशाल जी की खोज मेरा यूट्यूब चैनल तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं यह यह हमारा इस टॉप टीवी है एम 0.1 और यह हमारा आउट्पुट है आउट्पुट ओन ठीक है यह तीन अभी हमने यूज किया एपलाई किया ओके कर दिया इससे किया कमेंट हमें दिखने लगे उसके बाद हम ट्रैफिक लाइट का जो बना रहे हैं लोगिक इसमें हम एक और नेटवर्क इंसर्ट कराते हैं उसमें हम लॉजिक लिखेंगे मैं रेड लाइट कैसे ओन करानी है यहाँ पर मैंने एक एनो लिया इसको हमने नाम दिया एम 1.0 मतलब यह आउट्पुट ओन होगा इससे यह हेल्दी होगा देन हमने इसमें एक एनसी दिया इसको मैं दे रहा हूँ T0 देन मैंने एक आउट्पुट लिया इसको मैं बोलता हूँ M1.1 और इसकी एड़ेसिंग कर देता हूँ यह जो हमारा M1.1 है यह मैं बोलता हूँ यह रेड लाइट है इसको डिलीट करके यह रेड लाइट है M1.1 यह देखे एड़ेट सिम्बॉल एड़ेट सिम्बॉल के बाद Red on data type Google है मैं इसको यहां से apply करके OK करता हूँ Then अभी हमें इसमें क्या करना है एक यहां पर timer लगाना है क्योंकि बिना timer पर तो होगा निए तो हम timer on delay लगैंगे तो मैं यह क्यां पर timer लगाने बोला हूँ कि यह लेप्ट न जो देख रहे हैं मेरा करो सर्मु कर रहा है यहां पर टाइमर होते हैं तो मैं यहाँ ले रहा हूं कि अ एस को अधे लेप tough,mach. आप ती मैं निया जो ताइमर लेऊ इसको में नाम देता हूं या अपनी मर्जी पर जितना भी करा सकते हैं, मैं रेड लाइट के साब से कर रहा हूँ, इसका लॉजिक रेडी, तो मैंने यह डाला, उसके बाद मैं भी उड़ा से उपर कर लेता हूँ, इसकी एक नेटवर्क और इंसर्ट कराता हूँ, इंसर्ट नेटवर्क इसमें मैं लेता हूँ, तो हमने T0 को ऐसा इंपुट यूज़ करूँगा, तो मैं इसको ती जीरो देता हूँ, उसके बाद दैन क्या करना है, मैं यहां से T0 के बाद एक आउटवुट लगाता हूँ, पहले एक और इंपुट लगाता हूँ T1 का, जो कि आगे एक और टाइमर यूज़ करना है, यह आप देखते जाए आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, फिर मैंने यहां एक आउटवुट लिए यूज़ किया, इसको मैं नाम देता हूँ M1.2, यह मैं यलो लाइट के लिए यूज़ करने वाला हूँ, तो मैं यहां पर एडिट सिंबल में, इतने भी डिजिटल लॉजिक रहते हैं वो बूल में ही रहते हैं, उसके बाद हमें क्या करना है, यहां से फिर एक हमको यह ब्रांच लेनी है, इसमें हम लगाएंगे टाइमर, वो टाइमर होगा हमारा, सेम, एस ओडिटी, यह होगा टीवन, सेम नंबर आगे बढ़ाते जाएंगे, इसा कुछ खास नया नहीं है, टीवन हो गया, इसको भी देते हैं, एस 5 टी हैश, यह हम क्या कर रहे हैं, यलो लाइट, इसको हम 5 सेकंड के लिए ओन कराएंगे, तो 5S कर देंगे, और एंटर क कर देंगे, यह हमारा दूसरा लॉजिक रेडी हो गया, यलो लाइट के लिए, अब एक और तीसरा नेटवर्क इंसर्ट कराएंगे, यह जो टाइमर होता है, अभी आपको समझा दूँगा, अभी आपको क्रियर हो जाएगा, पहले लॉजिक ब्रॉ कर लेते हैं, वैसे मैं यह पर इसे टीवन से होन कराएंगे, एनो कांटेक्ट लिया, इसको टीवन से दिया और टीवन असाइनमेंट किया, इसका नेम, धैन हमने टीटू का एनसी ले लिया, जो भी टीटू नीचे लगाने वाले हैं, उसका मैंने एनसी ले दिया, और यहां पर एक आउटपुट लिया आउट्पूट हमने जो लिया यह जब तक हम सेलेक्ट नहीं करेंगे ऊपर मिलता नहीं है कोई यह कोई लिया इसे देता हूँ एम 1.3 इसको भी हम एडिट कर देते हैं एडिट सिम्बॉल तो यह हमारा क्या हुआ रेड हो गया यलो हो गया भी हो जाएगा हमारा ग्रीन इसे ग्रीन ओन डेटा टाइप गूल यह भी यहां तक हो गया देन हमें क्या करना है जैसे यहां टाइमर लगाया था ऐसे हम लगाए तरह से लगाना है हमें यह नीचे ब्रांचली एस लगाया इसको हमने नाम दिया टीटू और यह हम कर आ रहे हैं ग्रीन लाइट के लिए तो यहां हमको लिखना पड़ेगा एस पाइप सी हैश 15 एस यह सेकंड्स आप अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं यह मैं आपको स 15 सेकंड यलो जलेगी 10 सेकंड रेट जलेगी और 5 और 10 का टोटल हुआ 15 सेकंड ग्रीन ओन होगी यह एक रोबोट का है एक सिगनल का चार रोड हैं तो चारों के लिए अलग अलग सिगनल करना पड़ेगा अब देखिए यहां तक तो हमारा सिस्टम लॉजिक त्यार हो गया अब लेकिन यह reset कैसे होगा अभी यह कैसे काम करेगा आपने यह push button on किया यह healthy हुआ उसके बाद यह M1.0 on हो गया M1.0 से तो कि T0 NC लिया हुआ है timer on नहीं है तो यह हमारा M1.1 red light on हो जाएगी जैसे यह on होगी same time में timer second count करना start कर देगा यह 10 second के बाद open हो जाएगा तो red light off ह जाएगी जैसे यह open होगा यह open होगा क्योंकि NC लिया है लेकिन timer on होगा तो यह T0 यहाँ पर आएगा यह network 3 में इससे T1 already NC है तो हमारा 1.2 yellow light on हो जाएगी और yellow light on होने के बाद जैसे ही on होगी जैसे यह timer चल जाएगा 5 second के लिए T1 ती 1 5 second के लिए चलेगा मतला on होगा तो यहाँ पर जैसे ही on होगा T1 तो यह हमारी yellow light तो बंद हो जाएगी और यह हो जाएगा T1 का contact open करसर पर ध्यान रखिए और same time में T1 यहाँ पर on होगा network 4 में on होने के बाद यह सीधा T2 NC है यहाँ से हमारा green light on हो जाएगा और यह 15 second तक on रहेगा उसके बाद जैसे ही यह timer on हो यह जो हमने red light यहाँ on कर आ रहे हैं तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ T2 का contact मतलब T2 का NC दे देता हूँ इससे क्या होगा बाकि जो भी होगा अभी ट्राइ करके देख लेंगे पता चल जाएगा प्रोग्राम सही है या नहीं है देखिए अब मैं इससे डाउनलोड करता हूँ simulator मैंने already open किया हुआ है यह आप देख सकते हैं अभी मैं इनको बंद कर देखा हूँ क्योंकि अपने memory bit इसके आप से लेखा हूँ ठीक है मैंने इससे डाउनलोड किया प्रोग्राम डाउनलोड हो रहा है वो भी बन में अब मैंने डाउनलोड कर गया इससे डाउनलोड करता हूँ यहां memory bits ले लेता हूँ insert bit memory यह M0 का एक लिया है एक और insert bit memory करता हूँ इसको मैं 1 दे लेता हूँ अब यहां पर प्रोग्राम डाउनलोड हो गया अब हमें करना है online यह चश्मा जो देख रहे हैं चश्मा लगाया चश्मा लगाते ही यहां पर आपको यह दिखने लगा होगा अब हमें M0.0 देना है तो M0.0 जैसे ही on करा है यह देखिए on हो गए यह timer चल गया यह जैसे ही off होगा आउन होगा वैसे ही यह red light off हो जाएगी 10 सेकंड के बाद यह off हो चुकी है timer reset नहीं होगा क्योंकर हमने reset bit डाली नहीं है अब यह हमारा यहां से on हो गया अब यह दूसरा भी 5 सेकंड on होके off हो चुका है अब यह 15 सेकंड के बाद यह off हो जाएगा जो green light का है जैसे green light off होगा ठीक वैसे ही हमारा उपर वाला पहला timer फिर से अगेल on हो जाएगा आउना चाहिए यह देखिए on हो गया यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि यह हमारा system सही run कर रहा है यह थोड़ा छोटा कर देता हूँ बड़े मैं दूर से देखिए अभी आपको सारे दिख रहे होंगे यह भी है देखिए green है यह भी green है यह लाइट ओन है जैसे timer के count पूरे होंगी यह off हो गई यह जल गया on हो गया red light तो यह ऐसे काम कर रहा है अभी यह बिलकुल perfectly काम कर अब हम चलते हैं विंसी की programming के लिए यहां टेक्स की जरूवत होगी यहां से देख लेंगे देखिए विंसी सी ओपन हो गया है अब यहां पर मैं एक न्यू प्रोजेक्ट ओपन करता हूं मैंने यह पहले से विंसी सी ओपन कर लिया था अधरवाइस काफी प्रॉब्लम होता टाइम लगता अभी भी टाइम लग रहा है तो मैं थोड़ी पर के लिए वीजियो कर देता है देखिए विंसी सी ओपन हो चुका है अभी मैं विंस नहीं हुआ चाहिए चलिए मैं बेसिक पैनल ले लेखा हूं 10 इंच का विंसी सी का प्रोग्राम देखिए ओन हो चुका है ओपन हो चुकी है अभी मैं यहां पर स्क्रीन बन में जाता हूं कुछ प्रॉब्लम है और रिस्पॉंडिंग आ रहा है देखिए यह स्क्रीन आथी स्क्रीन वन तो अभी हमें क्या करना है इसमें कुछ टैक्डिस डिफाइन करने है कि अब साइस बगरा एड्जस्ट कर लेते हैं अब चीज है डिवाइस सेटिंग में जाकर कि अब यहां पर क्या चाहिए बटन तो हम यहां पर एक बटन को ले लेते हैं यह बटन हो गया इसी का एक डुप्टिकेट और लगा लेते है नीचे एक और बटन हो गया दो बटन हो चुके है हमारे इसके अलाब हमें एक चीज़ा और चाहिए टैक्स अब यह अपने बनाई रही है यह हमें बनाने पढ़ेंगे टैक्स बनाने के लिए टैक्स की विंडो कोलते हैं यहां पर हमें एक स्टार्ट कर देना है टैक्स बना लेते हैं स्टार्ट टीटा टैप हमारा बूल है तो हमने यह बूल सेलेक्ट कर दिया है हाँ पर एड्रेस एड्रस हमें देना पड़ेगा यह पर मिली सेकेंड है कि यह बार इसे मैं करता हूं इंटीग्रेटेड इन स्टेप सेबर यह मेरे पील्सी से कनेक्ट हो जाएका अब देखे यह पूछ रहा है किस से कनेक्ट करना है तो अधी मैं नीचे अपना नेम देखता हूं प्रोजेक्ट नेम के आई पील्सी में इससे बता देता हूं सेमेटिक मैनेजर टाइमर एफ यह मेरा प्रोग्राम है सेमेटिक मैनेजर टाइमर एफ एस तो उनने इसको पर दिया अभी डिल्सी से अभी इट शुडबी टेक एड्रेसेज यह मेरे प्रोग्राम के साथ configure हो चुका है, देखते हैं यहां भी आ गया हो, यह देखिए, यहां डिवाइस बन यह आ चुका है, तो हमने इसका HMI का प्रोजेक्ट बनाया था, यह इसके साथ compile हो चुका है, अब ही मैं पूरा प्रोसेस दिखाता हूं, अब देखिए, विंसी ऑ python में इसके साथ高 बाइब को र भाइब दिख को, मैं ख temple, और दोचे साथ आ है, wanा Kingdom music is online, the last Sewn यहां, को प्रोजब entrepreneurs भी आफ्मागो चे क्रोणшихों, हुएं consistent with short друзья क clues on, i just cannot allow any tools you know, anove in case of the mat इसमें टैग बनाएं यह सारे आ चुके हैं यह प्रोग्राम सेव नहीं किया था इसकी यह चाहिद यह कुछ इसी पुराने प्रोग्राम के टैग्स आ सकते हैं लेकिन मैं इसे एक शेव भी करता हूं आउलोग तो अलेडी हो चुपा है पर यहां दोबारा से इसको कंपाइल क राते हैं कि कप में जो टैग लेना है वो हम टैग यहां से लेते जाएंगे अब हमें सबसे पहले लेना है यहां पर स्टार्ट का प्रीन पॉन नहीं है पहले हमें स्टार्ट चाहिए स्टार्ट के लिए हमें क्या चाहिए यह दिया का एम 0.0 लेकि वीडियो तोला लंबा हो सकता है लेकिन आपको क्लियर पूरा होगा क्योंकि यह इतनी डीटेल चीजें को ही बताएगा नहीं जो मैं बता रहा हूं आपको यह अन्डिपाइंड क्यों आ रहा है यह 0.0 होना चाहिए अ जस्ट बनेट लेट नीचेक हमारा CPU 312 है यह ज़रा कुछ और क्यों ले रहा है टाइमर्स कही प्रोग्राम है एंप के अंदर इसे लेना चाहिए वह यह यह है M0.0 स्टार्ट पुश्बटर मैं गलाट रहा है यहां से टैग लेता जाओंगा और इन सभी को अंड्रेड मिली सेकेंड कर देना है दूसरा टैग हमें चाहिए स्टार्ट पुश्बटन का तो वह हमारा स्टार्ट पीवी यह है इसको भी हंडेड मिली सेकेंड कर देता हूं यह टैग्स क्या है हमने जो मेमोरी बीट बना दिये हैं तो टैग्स अपने आप और्टोमेटिकली महां से हमें मिल रहे हैं बेसिकली हमें टैग्स चाहिए पांच ही है वह अभी हम एक एक करके लेते जाएंगे जैसे अभी हमें चाहिए रेड लाइट ओन रेड ओन आ गया इसे हंडेड मिली सेकंड यह देखें मुझे कुछ टाइप नहीं करना प्ला रहा है यह आटोमेटिक वैल्यू उठा रहा है हमने इसमें मेमोरी बिट्स में डाला है और TLC के साथ कंपाइल कर दिया है तो मैं ज्यादा उसमें लगने की जरूवत नहीं यह देखिए एम 1.2 हमारा यलो होना चाहिए कुछ गलत बोल रहा है देखते हैं यहां पर आते डिफाइन करने के लिए यलो है यलो है यलो हो एम बन पॉइंट यह भी 100 मिली सेकेंड अभी एक और हमारी बची है उसको भी आड़ कर लेते हैं यहां सेलेक्ट गिया लेफ्ट क्लिक यहां पर आके अन डिफाइन ने हमारा क्या बचा है यलो हो गया रैड हो गया ग्रीन बचा है तो ग्रीन लाइट ग्रीन ओन एम 1.3 यह हमारी बीन का भी आ चुका है इसको भी 100 मिली सेकेंड कर देंगे तो टैक्स हमारे तयार हो गए है इसे एक बार सेव कर देते हैं तो हम स्क्रीन पर गाम करेंगे आज इस वीडियो में आपको टैक्क बनाना भी आप चीख गए लॉडिक बनाना भी सिख गए और विन सीची पर डिजाइनिंग भी आपको अभी थोडी देर में आ जाएगा वह भी बना लेते हैं, अखे हम सरक्ल लेते हैं अ कि ऑंивается सरकल लेने है और ही को कॉपी करते जाएंगे चंभ और प्यस्त है आप Rocky अज्यवे सरकलख थाफिक लाइट के लिए लिए तीनोग सरकल इसे भी ले लिया अब इन तीनों को अलाइन कर लेते हैं तीनों अलाइन हो चुके हैं अभी हमें एक और रेक्टेंगल ले लेते हैं इसके अंदर इन सभी को कर देते हैं राइट क्लिक करके ओडर ब्रिंग फ्रन्ट फॉर्वर्ड बैकवर्ड बैकवर्ड कर दिया साइध बैक्ग्राउंड करना चाहिए इसका अब यह तीन हमारे लाइट आ गए और यह हो गया अभी हम क्या करने वाले हैं इसका कुछ कलर चेंज कर देते हैं एपीडियेंस में गए अब हमें इनकी सबकी ट्रोग्रामिंग करनी असाइनमेंट यह अभी हमने इसके उपर सबसे पहले इसको बटन को प्रेस टच किया उसके बाद जर्नल में जाकर इसमें अभी हमें क्या करना है हमने बोला स्टार्ट इसको पकड़ा इसमें लिख दिया स्टॉप इसकी हमें जाना पड़ेगा स्टार्ट इस्टॉप लिखने के बाद यह स्टार्ट इस्टॉप हो चुके हैं अभी हम इसमें जाएंगे इसके इवेंट्स में इवेंट्स में जाएंगे तो यहां पर हमें इसको बताना पड़ेगा कि प्रेस पर क्या है और रिलीज पर क्या है हमने यह प्रेस किया प्रेस के बाद इसको बताना पड़ेगा सेट यहां से इसके बाद हम जाएंगे एडिट बिट में यहां पर हमको मिलेगा सेट और रिसेट सेट बिट हमने यहां पर सेलेक्ट कर दिया उसके बाद यह पूछेगा टैग हमें स्टाट आन कराना है स्टाट को पुश बट्रyty cosa में यह स्टाट को सेलेक्ट कर दिया यह मैं आ चबाए अभे हमें क्या करना है chinese रिलीज पर रिसेट होना चाहिए एडिट में गए यह रिसेड बीड यह हमारा हो गया अभी हमें स्टॉप पकड़ना है इस टॉप में भी सीम चीज करनी है प्रेस प्रेस के अंदर हम गए यहां पर एडिट विट इसके अंदर हमने किया up reset सीम शीज स्टॉप सुच में करना है इस 거의 प्रेस किया प्रेस करने के बाद हमें Set करना पड़ेगा Set bit और release कि यहां Tag No. देना पड़ेगा हम सब्स्च की बाद कारे है । Stop Push Button और सेम चीज सीज सीक Help रिलीज में हमें रिसेट करना पड़ेगा रिसेट बिट रिसेट बिट यहां भी प्याग बताना पड़ेगा इस वेश हमारा है इस टॉक स्विच उपर स्टार्ट में छूट गया था रिलीज में इसका रिसेट में हमें टैग नमबर असाइन करना है इसलिए मैं अब कर देखा हूँ हमने इस टॉक के स्टार्ट बटन को स्टार्ट पुश बटन का टैग लेगा है हम इनका असाइनमेंट करते हैं यह जो हमने ट्राफिक लाइट पर आई है सबसे पहले इसका एपीरियंस में हमें क्या करना है एपीरियंस अभी तो फीक है अब हमें इसमें करना है एनिमेशन एनिमेशन में हमें सबसे पहले एपीरियंस में बिट लेना है यहाँ पर टैग लेना है यह सबसे उपर वाली हमने ली रेड लाइट यहां नीचे हमें bit लेना पड़ेगा कि इस bit पर इसे on होना है और off होना है, यह integer नहीं यहां पर bit लेना है, यहां ने bit लिया, और यहां पर इसके color assign करने होंगे, 0 पर white ही बना रहेगा, और जैसे ही हम इसकी value 1 करेंगे, 1 पर हमें color चाहिए इसका red, तुम्हें red select कर देंगे, यहां पर इसका tag number select करेंगे, appearance में, तो यह yellow on हमने ले लिया, जैसे हम यहां tag लेते हैं, यह enabled हो जाता है, यहां पर भी हमें bit लेना करेंगा, bit लेने के दिए इसको, यह bit select कर दिया, then, 0, 1, email assignment करना पड़ेगा, तो हमें background color यहां चाहिए yellow, जैसे इसकी bit 1 हो, उसके बाद तीसरा है, तीसरे का हमने फिर यहां से tag assign करेंगे, tag लेंगे, यह हमारा होगा, green, green light यह है, m1.3, यह green light लेने के बाद, यह नीचे फिर से bit को select करेंगे, तो यह integer और binary अलग चीज़ है, यह analog में काम में आती है, तो यहां पर भी one, और यह अमने green on है, तो यहां पर one bit जब होगी, तो यह green color का appearance आना चाहिए, तो मैंने यह green ले दिया है, यह हमारा project ready हो गया, आप चलिए इसे check करते हैं, इससे पहले हमें यहां पर यह अपना online होना चाहिए, इसे online करा करा के देखते हैं, हमारा logic yes, run कर रहा है, तब हम इसको simulate कराते हैं, run time में, देखे, अभी एक नई window open होगी, फिर उसमें हम operate करा के देखेंगे, हमारी HMI window open हो चुकी है, अब यह देखे, अब हम आपको दिखाते हैं, यह कैसे बर्थ करता है, plant में दी जहां भी process control होगी, वहां भी operator इसी तरह से process को बाच करता है, अब देखे, हमने जैसे ही start बटन दबाया, red light on होगी, यह 10 second के लिए on होगी, उसके बाद yellow light on होगी, yellow light 5 second के लिए on होगी, उसके बाद green light on होगी, इसे बीच में stop कराएंगे, तो यह stop हो जाएगा, यह देखे, फिर से start किया, फिर से same process चल ला है, इंचाहें तो इसे full screen भी कर सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, हमारे PLC में इससे में क्या चल ला है, कि देखे, फिल स्क्रीन हो गया है, आधा आधा कर देखें दोनों को, इससे देख से में कोई बिटकत नहीं आए, देखे, जो हमारा जैसे system चल ला है, PLC में सीस आप से, यहां पर भी चलता है, मैंने इसको stop कराया, आप देखेंगे, यह output off हो जाएगी, जैसे ही मैं stop कराऊँगा, देखे, यह output off हो गया, जैसे ही मैं यहां से start कराऊँगा, यह output on हो जाएगी, पूरा system healthy हो जाएगा, और यह timer हमारा चलने लगाए, आप देख सकते हैं, मैं इस screen को बढ़ा कर देता हूँ, जैसे इन से तब, आपको maximum part दिख साए, इंडस्टी में भी जो process operator है, इसी type से, मारी पूरी process को watch करता है, जो control room में बैठके, जो भी हमारे process variable हैं, motor चलना है या बंद है, जो भी चीज़ें watch करते हैं, ऐसे ही करते हैं, और पूरी machine को ऐसे ही control करते है, on off कराके, इसे आप अपनी कलाकारी से अपने दिमाग से बहुत अच्छे से अच्छा भी बना सकते हैं, बहुत fantastic color और visualization चूज कर सकते हैं, और दोस्तों मैंने बड़े आराम से धीरे धीरे आपको बताया है, जिससे आपको सारे steps clear हो, मैं चाहूं तो बहुत फटा-फट भी बता सकता हूं, लेकिन उससे बहुत सारी चीज़ें आप लोग miss कर जाएंगे, तो इसलिए मैंने ये आराम से बताया है, और आप आराम से समझ सकें, एक-एक step follow करके, प्रोग्राम कर सकें, तो दोस्तों मेरा ये आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो, दोस्तों के साथ share करें, और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें बाई, ओके, थैंक्यू,